Hello friends, मैं हूं aziz shaikh, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं रिव्यू करने वाला हूं माइकल बे की Ambulance फिल्म को, जिसे अनफॉर्चुनेट थिएटर में हिंदी में रिलीज नहीं किया गया। बाकी फिल्म आप फैमिली के साथ भी बैठकर देख सकते हो, जिसकी पहले ही कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी वॉर वेटरन विल के कैरेक्टर को दिखाती है, जो अपनी वाइफ के इलाज के लिए अपने एडॉप्टेड ब्रदर डैनी के पास जाता है, जिस कैरेक्टर के रोल में हम जैक गिलेनहाल के कैरेक्टर को देखते हैं। बाकी दूसरी कास्टिंग में हमें याया अब्दुल मतीन टू और ईजा गोंजालिस भी नजर आती है, जिन तीनों ही कैरेक्टर पर इस फिल्म का पूरा का पूरा फोकस है। और अब क्या डैनी अपने भाई विल की मदद करेगा भी या नहीं, और बदले में विल को क्या क्या करना होगा, उसके लिए तो आपको ये फिल्म ही देखनी होगी, जिसकी कहानी ऑलमोस्ट नहीं बल्कि ट्रेलर में पूरी तरीके से रिवील कर दी गई है। बाकी माइकल बे की फिल्म है तो आपको ये बात भी बहुत ही अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए कि उनकी फिल्मों का डायरेक्शन किस तरीके का होता है, वरना उनकी फिल्में ज्यादातर तो लोगों को पसंद नहीं आती है। It means कि वो सिर्फ और सिर्फ मास ऑडियंस के लिए ही फिल्म बनाते हैं, जिनसे वो बाहर निकलकर कभी भी नहीं आए हैं। और अब इन सब में Ambulance फिल्म हमें क्या नया प्रोवाइड करती है, वो भी दो घंटे सोलह मिनट की लेंथ में, वो सारी की सारी डिटेल्स तो आपको फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगी, जिसे जैसे कि मैंने कहा थिएटर में ही रिलीज किया गया है, बट वो भी सेंसर के ए सर्टिफिकेट के साथ। लेकिन जैसे कि मैंने कहा फिल्म आप फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हो। और अब बात रही फिल्म की बाकी दूसरी डिटेल्स की, तो चलिए उन सारी की सारी डिटेल्स पर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले अब बनेगी मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो फिल्म की कहानी को लेकर जैसे कि मैंने कहा कुछ भी बताने जैसा स्पेशल तो नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ सस्पेंस रखकर ही मैंने आपको इंट्रो के पहले फिल्म की थोड़ी बहुत ही कहानी बताई है, जिस पर अब बाकी दूसरी डिटेलिंग की बात करें तो सबसे पहले आपको ये बात भी पता होगी कि ये फिल्म एक्चुअल में साल 2005 की आई हुई इसी सेम नाम की डेनिश फिल्म की रीमेक है, जिस वर्जन को मैंने देखा है। और उस हिसाब से देखा जाए तो इस फिल्म का बजट और एक्टर्स भी कुछ इतने ज्यादा खास नहीं थे, जिस फिल्म की टोन को ज्यादातर तो कॉमेडी के बेस पर ही रखा गया था। और अब ऐसे में इसे हॉलीवुड अडेप्ट करे तो कहानी में डेफिनेटली चेंजेस तो आएंगे ही, जिसमें से मदर के एंगल को निकालकर वाइफ के एंगल को तो डाला गया ही है, और साथ ही साथ इस फिल्म को माइकल बे का टच भी लगा है। और अगर इसमें मैं ऑनेस्टी ऐड करूं तो जो उम्मीद मैंने माइकल बे की अंडरग्राउंड सिक्स फिल्म को देखकर लगाई थी कि ये फिल्म भी उसी फिल्म की तरह सिर्फ एक्शन पर ही फोकस करेगी, तो मैं काफी ज्यादा गलत निकला, क्योंकि इस फिल्म में मुझे देखने के लिए पहली बात तो रीमेक के नाम पर काफी अपग्रेड वर्जन देखने मिला है, और उसी के साथ साथ इस फिल्म में जिस तरीके की कैमरा एंगल को यूज किया गया है, खास करके car chasing, I mean ambulance से लेकर कैरेक्टर्स की परफॉर्मेंस दिखाने तक, उन सभी में ये फिल्म हमारे सामने बहुत ही यूनिक एक्सपीरियंस रखती है, जिसमें हो सकता है कि लगभग एक ही शॉट के लिए पंद्रह से बीस कैमरे तो लगाए गए ही होंगे, क्योंकि एक टेक को अलग अलग एंगल से दिखाना और उसमें एक्टर्स परफॉर्म करते रहे तो ऐसा एक्सपीरियंस को देखने में बहुत ज्यादा मजा आता है। यानी कि फिल्म में जो कम एक्शन है उन्हें इस कैमरे की टेक्निक से इतना ज्यादा यूनिक, बाकी कमाल का बीजीएम और एक्टर्स की परफॉर्मेंस ने बहुत ही ज्यादा थ्रिलिंग बना दिया। और इसी रीजन की वजह से मैं आपको डेफिनेटली ये फिल्म हाईली सिर्फ और सिर्फ थिएटर में ही जाकर देखने की रिकमेंडेशन दूंगा, क्योंकि घर पर ऐसा एक्सपीरियंस ये फिल्म आपको दे ही नहीं पाएगी। यानी अगर इस फिल्म को ओटीटी पर रिलीज करने का डिसीजन लिया जाता तो उस मामले में ये फिल्म ऐसी अच्छी तो बिल्कुल भी निकल कर नहीं आती। रीजन है सिर्फ और सिर्फ थिएटर का एक्सपीरियंस। यानी देखा जाए तो इस फिल्म के डायरेक्शन से लेकर बीजीएम और फिल्म की एडिटिंग इतनी ज्यादा शार्प है कि वो दो घंटे का समय हमें पता ही नहीं चलता है कि कब शुरू हुआ था और कब खत्म हो गया, जिसका क्रेडिट डेफिनेटली एक्टर्स को तो जाएगा ही, जिन तीनों के ही कंधों पर इस फिल्म की पूरी के पूरी कहानी टिकी थी।
और अब इस फिल्म को भी देखकर समझ आ गया कि जेक गिलेनहाल ने इस रोल के लिए हाँ क्यों किया था। और उनके अलावा फिल्म में बाकी जितने भी एक्टर दिखाए गए हैं, यानी इन तीन को छोड़कर बाकी छोटे छोटे रोल में साइड कैरेक्टर्स भी अपने रोल के साथ में जस्टिस ही करते हुए नजर आते हैं, क्योंकि उन सभी का ज्यादातर तो समय इन्हें चेस करने के अलावा कैसे ट्रैप करे उसमें ही निकल जाता है। और दूसरी टीम जिनसे डैनी ने अपना कॉन्टेक्ट बनाकर रखा है वो मदद भी कर रही है। लेकिन फिर भी क्वेश्चन यही निकल कर आता है कि क्या ये जर्नी और इनका ये मिशन पूरा होगा भी या नहीं, जिसके एंड में छोटे से ट्विस्ट को रखकर फैंस को थोड़ी निराशा तो दी गई है, लेकिन फिर भी कहानी की टोन के हिसाब से फिल्म का एंड भी ठीक रहेगा। जिसमें अब बाकी दूसरे डिपार्टमेंट जैसे कि फिल्म की कमाल की सिनेमेटोग्राफी के अलावा कलर करेक्शन, फोटोग्राफी और साउंड डिजाइनिंग की भी बात करें तो जैसे कि मैंने कहा एक्शन के वक्त यही चीजें इस फिल्म को बहुत ही अच्छी तरीके से हमारे सामने प्रेजेंट करती है। जिसके अब पॉजिटिव पॉइंट से हटकर फिल्म की डिसअपॉइंटमेंट पर आए तो सबसे पहली डिसअपॉइंटमेंट तो फिल्म के कैरेक्टर डेवलपमेंट ही है, जिस कारण से उन कैरेक्टर के साथ में जो कुछ भी होता है हमें वो चीज ज्यादातर तो काफी टेंस मोमेंट में बिल्कुल भी फील नहीं होती। हाँ, फिल्म का एंगल इमोशनल है, लेकिन कुछ कुछ मामलों में थोड़ा फ्लैट पड़ जाता है। बाकी जैसे जो कि इस फिल्म में लिए गए हैं वो भी इस कहानी को कॉमेडी बनाने में बिल्कुल भी इम्प्रेस नहीं कर पाते, जैसा थोड़ा सा इम्प्रेस इस फिल्म के ओरिजिनल वर्जन ने किया था। लेकिन कंपैरिजन की बात तो मुझे दूर दूर तक भी नजर नहीं आती, जिसमें ये फिल्म डेफिनेटली उसका बहुत नहीं बल्कि काफी अच्छा ही अपग्रेडेड वर्जन है। बाकी अब इससे हटकर सीधे आते हैं फिल्म की रेटिंग्स पर, जिसमें मैं बाकी दूसरी डिटेलिंग्स पर भी डिस्कशन कर लूंगा। और इसमें अगर बात करें फिल्म के एक्शन की तो उसके लिए डेफिनेटली पांच में से साढ़े तीन स्टार की रेटिंग तो बनती ही है। बाकी बात करें फिल्म की कॉमेडी की तो उसके लिए ये फिल्म सिर्फ और सिर्फ पांच में से आधे स्टार ही डिजर्व करेगी, जिसका रीजन मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। और अब आ जाए कहानी पर तो उसके लिए तो ये फिल्म पांच में से सिर्फ ढाई स्टार ही डिजर्व करेगी, यानी कि इस बार भी कहानी को लेकर माइकल बे के पास ज्यादा कुछ भी डेवलप करने जैसा नहीं था, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने अपना बैलेंस बहुत ही अच्छी तरीके से बनाकर रखा। जिसके बाद आ जाए इस फिल्म के सस्पेंस पर तो उसके लिए ये फिल्म पांच में से एक स्टार ही डिजर्व करेगी, जिसका पता तो आपको फिल्म देखकर चल जाएगा। बाकी बात करें फिल्म के थ्रिल की तो उसके लिए मैं इस फिल्म को एक्शन के हिसाब से पांच में से तीन स्टार की रेटिंग दूंगा। याद रहे एक्शन को मिलाकर ही मैंने इस फिल्म को पांच में से तीन स्टार की रेटिंग दी है। जिनसे हटकर अब बात करें मासस ऑडियंस की तो उनकी नजर में ये फिल्म एक ही कैटेगरी डिजर्व करती है। क्रिटिक्स की तरफ से तो इस फिल्म को माइकल बे की बाकी दूसरी फिल्मों की तरह थोड़ी बहुत बुराइयां तो मिली ही है, लेकिन उतना ज्यादा नहीं, जिस कारण से उनकी नजर में इस फिल्म की रेटिंग बनेगी बी की। जिनसे हटकर अब बात करें मेरी तो मैं इस फिल्म को बी प्लस की कैटेगरी में रखूंगा, जिसका मैंने थिएटर में बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस लिया है। बट फिलहाल तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जिस बारे में अब बनती है आपकी राय कि अगर आपने इस फिल्म को देखा है तो आपको ये फिल्म कितनी ज्यादा पसंद आई है और कितनी नहीं, उस बारे में मुझे कमेंट कर जरूर बताइएगा। क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूँ aziz shaikh, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अब मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए और टिल then bye.